नमस्कार दोस्तों, मोटापा मोटापा एक ऐसी समस्या है जो आज हमारे देश में बहुत सारे लोगों को अपनी गिरफ्त में ले रहा है। पहले दोस्तों मोटापा विदेशों में ही चलता था, बट जैसे कि आज सभी लोग जानते हैं इंडिया में मोटापा बहुत सारे लोगों को अपनी गिरफ्त में ले चुका है। इंडिया की कम से कम आधी से ज़्यादा आबादी मोटापे की चपेट में है और मोटापे की वजह से बहुत सारी डिजीज़ बॉडी में आ जाती हैं, जैसे कि हार्ट से रिलेटेड जो डिजीज़ होती हैं वो मोटापे की वजह से आ जाती हैं, डायबिटीज़ हो जाता है, हाइपरटेंशन हो जाता है, थायराइड हो जाता है और फीमेल्स में हार्मोनल रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं वो उनको प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। तो दोस्तों आइए आज इस वीडियो में मैं आपको मोटापे के बारे में कुछ बातें बताऊंगी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। मोटापे के क्या कारण होते हैं और किन किन लोगों में मोटापे की चांसेस होते हैं कि उनको मोटापा इन फ्यूचर हो सकता है और आपकी क्या लाइफस्टाइल हैबिट्स होती हैं, अगर आप उनको चेंज नहीं करेंगे तो आपको मोटापा आगे चल के हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर शिखा, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। सो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आगे आने वाले जो इम्पोर्टेंट वीडियोस होते हैं वो आपको टाइम पे पहुंच जाएं, टाइम पे आपको मिल जाएं और आप इसकी जानकारी ले पाएँ और दूसरों को भी शेयर कर पाएँ जिसको इसकी ज़रूरत होगी। और आपका कोई भी क्वेश्चन होता है तो उसको कमेंट बॉक्स में डालकर मुझसे सवाल भी कर सकते हैं आप। दोस्तों, मोटापा एक ऐसी समस्या है जो बहुत बहुत सारी बीमारियों को जन्म देती है। सो आइए जानते हैं मोटापे के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहला कारण होता है इसमें जेनेटिक। जेनेटिक में क्या आता है, अगर आपकी फैमिली में आपके मदर फादर या आपकी मदर की साइड में या फादर की साइड में किसी भी रिलेटिव्स को अगर मोटापा हुआ है तो आपको चांसेस हो जाते हैं मोटापा होने की इन फ्यूचर। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि ये सभी में हो, जिनके जिनके पैटर्नल साइड या मैटरनल साइड या जिनके पेरेंट्स को मोटापा है उन उनके बच्चों को मोटापा हो, ज़रूरी ऐसा नहीं है, बट किसी किसी पे डिपेंड करता है ये और ज़्यादातर चांसेस में ये होता है। दोस्तों, मोटापा एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें आपकी बॉडी में एक्सेसिव अमाउंट में फ़ैट बनने लगता है। आप जो भी खाना खाते हैं, अगर वो खाना एनर्जी के रूप में यूज़ नहीं हो पाता है तो वो आपकी बॉडी में जाके फ़ैट के रूप में जमा होने लग जाता है, जो आगे चल के मोटापा बनता है। इसका आप पता अपने आप से ही लगा सकते हैं। जब भी आपको ऐसा लगता है कि आप खाना खा रहे हैं और आपकी बॉडी में फ़ैट बनना शुरू हो गया है, महीनों आप इसको नोटिस कर सकते हैं। ये एक या दो दिन में नहीं होता है, आपको इसको तीन से चार महीने में मेजर करना पड़ता है। अगर आपकी बॉडी में एक्सेसिव अमाउंट में फ़ैट बनना स्टार्ट हो गया है तो आपको इसको नोटिस करना चाहिए और इसको आप उसी टाइम पर ख़त्म कर दें। उसके लिए क्या ज़रूरी है, अगर आपको लगता है कि फ़ैट बनना स्टार्ट हो गया है तो आप फिज़िकल एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर दें। तो मोटापे का दूसरा कारण है आपका लाइफस्टाइल और आपकी हैबिट्स। अगर आप बहुत ज़्यादा सीडेंटरी लाइफ जीते हैं, मतलब अगर आप बहुत ज़्यादा लेटे रहते हैं या बैठे रहते हैं या बैठ के काम कर रहे हैं लैपटॉप पे या फ़ोन पे, या घंटों बात करते हैं। मतलब कहने का है कि अगर आप पूरा दिन बैठ के, मोस्टली आपका टाइम बैठ के या फिर लेट के या एक जगह पर बैठ के जाता है काम करने का, तो आपको मोटापा हो सकता है। इसी के साथ साथ अगर आप कोई फिज़िकल एक्टिविटी नहीं करते हैं, कोई मूवमेंट नहीं करते हैं और खाना खा के तुरंत बाद आप बैठ जाते हैं या फिर लेट जाते हैं, तो आपको मोटापा बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको हो सकता है। इसके अलावा आज सभी लोग जानते हैं मोटापे के बहुत सारा जो बहुत बड़ा रीज़न है वो है फास्ट फूड। फूड हैबिट्स में हम जानते हैं फास्ट फूड्स हमारे बॉडी में क्या कनेक्ट करता है, मोटापे से रिलेट करते हैं हम इसको। तो फास्ट फूड अगर आप खाते हैं बहुत ज़्यादा, मतलब वीक में अगर आप तीन बार या चार बार खाते हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस आपको मोटापा हो सकता है। देखिए, फास्ट फूड में टेस्ट को एनहेंस करने के लिए बहुत सारी चीज़ें डाली जाती हैं, बहुत सारे हार्मफुल केमिकल्स होते हैं जो कैंसर तक प्रोड्यूस कर सकते हैं आपकी बॉडी में। बहुत से लोगों को ये चीज़ नहीं पता है और कुछ लोगों को ये चीज़ पता होते हुए भी वो लोग खाते हैं क्योंकि टेस्ट उनको अच्छा लगता है। तो टेस्ट को बढ़ाने वाली चीज़ें फास्ट फूड्स में, जंक फूड्स में डाली जाती हैं जो आपको पता नहीं होता है और आप उसको टेस्ट लेके खाते हैं और बहुत सारी बीमारियों को ये आगे चल के क्रिएट करता है। फूड्स की सीरीज़ में आगे आते हैं हम, जैसे कि अगर वाइट फूड अगर आप ज़्यादा खाते हैं, जैसे कि पोटैटो हो गया, राइस हो गया और क्रीम्स, चीज़, बटर, एग्स बहुत ज़्यादा खाते हैं और नॉनवेज अगर आप बहुत ज़्यादा खाते हैं तो आपको मोटापा हो सकता है। अगर आप बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ड्रिंक्स पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं, बहुत आइसक्रीम खाते हैं और बहुत ज़्यादा मैदा वाली चीज़ें खाते हैं या डीप फ्राई चीज़ें खाते हैं जैसे समोसे, कचौड़ी, पकौड़े, ये सब चीज़ें खाते हैं तो भी आपको मोटापा हो सकता है। और इसके बाद अगर आप शुगर वगैरह बहुत ज़्यादा खाते हैं, शुगर को माना जाता है कि बॉडी में हमारी एक पॉइज़न का काम करता है, बहुत ज़्यादा को अमाउंट में खाते हैं हम, चीनी जिसे कहते हैं, तो वाइट चीनी का इस्तेमाल बहुत कम से कम करना चाहिए। इसको कहीं कहीं पे साइलेंट किलर भी बोला गया है। तो वाइट चीनी की जगह अगर आप गुड़ का इस्तेमाल करते हैं या फिर ब्राउन शुगर का इस्तेमाल करते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपकी हेल्थ के लिहाज से। फ्रेंड्स, फोर्थ नंबर आता है आपका मोटापा बढ़ाने वाला जो रीज़न होता है वो है कुछ डिजीज़। कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो आपको ज़्यादा चलने फिरने में और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। जैसे कि सबसे अच्छा इसका एग्जाम्पल है जॉइंट पेन। अगर किसी को जॉइंट पेन होता है और साथ ही साथ वो इंसान मोटा भी है तो उसके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात हो जाती है, क्योंकि मोटापे में हम हमें सबसे ज़्यादा बोला जाता है कि आप फ़िज़िकल एक्सरसाइज कीजिए, फ़िज़िकल मूवमेंट आपका होना चाहिए। तो अगर कोई कोई इंसान जॉइंट पेन से बहुत ज़्यादा परेशान है तो वो ज़्यादा देर तक नहीं चल पाएगा, उसको बैठना ही पड़ेगा क्योंकि उसके जॉइंट में बहुत ज़्यादा पेन होता है। तो उसका एक कारण ये भी होता है। फ्रेंड्स, कुछ स्टडीज़ में ये देखा गया है आ, कुछ मेडिसिन्स, कुछ पर्टिकुलर मेडिसिन्स होती हैं जिससे मोटापा बढ़ता है, जैसे कि स्टेरॉइड्स हो गए, एंटी डिप्रेसेंट्स हो गए और कुछ ऐसी मेडिसिन्स जो जिसमें जो हम मिर्गी के लिए, फिट्स के लिए यूज़ करते हैं। अगर कोई इंसान उसको बहुत लंबे टाइम तक यूज़ कर रहा है, दस साल या पंद्रह साल, बीस साल, तो लंबे टाइम तक अगर यूज़ करने के बाद उनको मोटापा देखा गया है। फ्रेंड्स, इसका अगला रीज़न होता है आपका हार्मोनल इम्बैलेंस। अगर किसी की बॉडी में हार्मोनल इम्बैलेंस हो रहा है तो भी उसको मोटापा हो सकता है। थायराइड इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। अब चलते हैं आपका मोटापे की वजह से होने वाले कुछ ऐसे कॉम्प्लिकेशंस जो कि फैटल हो सकते हैं, लाइफ थ्रेटनिंग हो सकते हैं, जानलेवा साबित हो सकते हैं। तो सबसे पहला इसमें नाम आता है कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम का, जिसे बोलते हैं हम हार्ट की बीमारियाँ। दिल की बीमारियों में सबसे पहला नाम आता है हाइपर कोलेस्ट्रोलीमिया, जिसे कि हम कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना कहते हैं। अगर किसी इंसान में मोटापा देखा गया है और उसके साथ साथ उसको कोलेस्ट्रॉल का भी प्रॉब्लम हो रहा है, हाइपर कोलेस्ट्रोलीमिया हो रहा है, तो उसको हार्ट अटैक आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। हार्ट हार्ट में ब्लड सर्कुलेशन रुक सकता है और स्ट्रोक पड़ सकता है। मोटापे की वजह से आपको डायबिटीज़ भी हो सकता है, टाइप टू डायबिटीज़ हो सकता है। और मोटापे की वजह से कुछ ऐसे ऐसे कंडीशंस देखे गए हैं कि किसी किसी इंसान में मोटापे की वजह से कैंसर तक देखने को मिला है। Liver cancer, prostate cancer, breast cancer, ovary cancer और आपका uterus cancer, cervix cancer, cervical cancer, ये सारे कैंसर्स मोटापे की वजह से बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाते हैं। विदेशों में आप देख सकते हैं, किसी किसी मैगजीन्स में हमें देखने को मिलता है, कुछ रिपोर्ट्स वगैरह वहाँ पे रिसर्च होती रहती है, तो ये देखने को मिलता है मोटापे की वजह से ये कुछ लोगों में कैंसर इस तरह के देखने को बहुत मिलते हैं। विदेशों में, फॉरेन कंट्री में कैंसर होना बहुत आम बात हो गया है, क्योंकि वहाँ का आप देख लीजिए लाइफस्टाइल किस तरह का हो गया है और वहाँ का ईटिंग हैबिट्स किस तरह की हो गई हैं। तो वही कल्चर इंडिया में भी आ रहा है, वैसे ही खाना पीना, वैसे ही फूड हैबिट्स इंडिया में भी आ रही हैं और वैसे ही लाइफस्टाइल इंडिया में भी आ रही हैं, तो वहाँ की डिजीज़ भी इंडिया में आ रही हैं। अब जानते हैं आप मोटापे की वजह से आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ पर क्या असर पड़ता है। तो देखिए, मोटापा एक ऐसी समस्या है जो फिज़िकल आपको फ़िज़िकल अपीयरेंस आपका ख़राब कर देती है। जैसा कि सब लोग जानते हैं, जिस बंदे को मोटापा होता है वो अपने आप को सोसाइटी से आइसोलेट कर देता है। ये उसको अपने आप अंदर से ही फीलिंग आती है और वो अपना अलग ही दुनिया में रहने लग जाता है, अपने आप को सबसे अलग कर लेता है, जिसकी वजह से उसको डिप्रेशन, एंग्जाइटी और नींद ना आना, इंसोम्निया जैसी प्रॉब्लम्स होना शुरू हो जाती हैं, जो कि आगे और प्रॉब्लम्स को क्रिएट करती हैं। सो, दूसरा इसमें क्या पॉइंट आता है कि अगर कोई इंसान मोटा है, मोटापे से ग्रस्त है, तो उसको हमेशा ये सेंसेशन, ये फील आती रहेगी कि मैं ये काम नहीं कर पा रहा हूँ, और वो उनकी लाइफ में प्रैक्टिकली होता भी है। अगर कोई इंसान पहले मोटा नहीं था, वो इंसान कुछ सालों बाद मोटा हो जाता है, तो उसको ऑब्वियस सी बात है कि वो उसको ये चीज़ महसूस होगी कि जो काम मैं पहले आराम से कर लेता था वो काम मैं अब नहीं कर पा रहा हूँ। मोटापे की वजह से उसको ये सब चीज़ें फील होती हैं। मोटापे की वजह से आपका ओवरऑल कॉन्फिडेंस लेवल भी डाउन होता है। तो ये सारी चीज़ें मोटापे की वजह से आपको होती हैं।
फ्रेंड्स, अब आते हैं homoeopathic medicine की तरफ। होम्योपैथी में मोटापे का बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है। बस इसके साथ साथ आपको कुछ ऐसी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है जैसे कि डाइट वगैरह का, तो आपका मोटापा तीन से चार महीने में आराम से आप बहुत अच्छे से रिड्यूस कर सकते हैं और बहुत अच्छा खासा अमाउंट में आप वेट भी रिड्यूस कर लेंगे। तो पहली मेडिसिन आती है फाइटोलक्का बेरी टैबलेट। इसकी आपको दो से चार टैबलेट दिन में तीन बार लेनी है। सिर्फ आपको सिंपल माउथ में रख के इसको चूसना है, ठीक है। ये आपको खाने से आधा घंटा पहले आपको लेनी है, थर्टी मिनट्स पहले लेनी है मील से, और ये आपको तीन से चार महीने तक कंटिन्यू करनी है। फ्रेंड्स, दूसरी मेडिसिन आती है फ्यूकस वेसिकुलोसस मदर टिंचर। इसकी आपको पंद्रह से बीस बूंदें आधे कप पानी में, गुनगुने पानी में आपको डाल के लेनी है। खाने से आधे घंटे पहले ये भी लेनी है। ये भी आपको तीन से चार महीने तक कंटिन्यू करनी है। फ्रेंड्स, अगर आपको मोटापे के साथ साथ अगर आपको पेट में हीट सेंसेशन लगती है, ऐसा लगता है कि कुछ बर्निंग जैसा सेंसेशन हो रहा है आपको पेट में, स्टमक में, तो आप कैलोट्रोपिस मदर टिंचर ले सकते हैं। इसकी आपको पाँच से दस बूंदें दिन में तीन बार एक चौथाई कप पानी में डाल के लेनी है। ये आपको फाइव टू सिक्स मंथ्स तक कंटिन्यू करनी है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट मेडिसिन आती है कैल्केरिया कार्ब। अगर आप बहुत ज़्यादा फैटी हैं, बहुत ज़्यादा गोरे हैं या फे, फेयर कॉम्प्लेक्शन है अगर आपका, और बहुत ज़्यादा थुलथुला टाइप का बॉडी है आपकी, तो आप ये मेडिसिन ले सकते हैं। कैल्केरिया कार्ब 200 में आपको लेनी है। फ्रेंड्स, कैल्केरिया कार्ब आपको मॉर्निंग में खाली पेट डायरेक्ट टंग पर लेनी है, चार बूंदें। ये आपको छः महीने से लेके एक साल तक आप कंटिन्यू कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने आपको मोटापे से संबंधित बहुत सी ऐसी इन्फॉर्मेशन दी है जो काफ़ी लोगों को नहीं पता होती है, और I hope कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूज़फुल रही होगी आज की इन्फॉर्मेशन। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं और इसमें दी गई इन्फॉर्मेशन आपके काम आती है, then please do subscribe and do share with the needy ones. Friends, मैं आपको मिलती हूँ हेल्थ रिलेटेड एक और नए अच्छे वीडियो के साथ। तब तक के लिए be fit, be happy, stay tuned with me. Thank you so much. Bye.